हेलो दोस्तों, आप सबके कैसे हैं? हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी कोई बहुत ही बढ़िया होंगे, बहुत ही ज़बरदस्त होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं झारखंड पुलिस का प्रैक्टिस सेट नंबर पाँच को। दोस्तों, इससे पहले हम लोग ऑलरेडी चार सेट को कवर कर चुके हैं। दोस्तों, ये जो प्रैक्टिस सेट है ये सामान्य ज्ञान का है, यानी जीएस का है, ठीक है। दोस्तों, हम लोग का टारगेट है हंड्रेड परसेंट एक सीट लेके रहेंगे। अगर आप लोग डेली प्रैक्टिस सेट लगाते हैं तो हंड्रेड परसेंट आप एक सीट जरूर लेके रहेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग जल्दी से आज का प्रैक्टिस सेट को शुरुआत करते हैं। आज का पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे आ चुका है। पहला प्रश्न है दोस्तों, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस राज्य में है? आपको बताना है भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस राज्य में है। ऑप्शन ए में दिया हुआ है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन बी है असम, ऑप्शन सी है महाराष्ट्र, ऑप्शन डी है कर्नाटक। आप लोग सबके कमेंट में बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा कर्नाटक। ऑप्शन नंबर डी वाला इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कर्नाटक राज्य में है। नेक्स्ट चलते हैं प्रश्न संख्या दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है, निम्न में से दिल्ली का कौन सा प्राचीन स्मारक विश्व धरोहर स्मारक नहीं है? आपको बताना है निम्न में से दिल्ली का कौन सा प्राचीन स्मारक है जो विश्व धरोहर स्मारक नहीं है। ऑप्शन ए है लाल किला, ऑप्शन बी है जंतर मंतर, ऑप्शन सी है हुमायूं का मकबरा, ऑप्शन डी है कुतुब मीनार। इसका आंसर आप लोग कमेंट कीजिए क्या होगा। दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा Jantar Mantar. Option number B वाला इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग प्रश्न संख्या तीन में। तीन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी पश्चिमी घाट में से निकलती है? आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सी नदी पश्चिमी घाट में से निकलती है। ऑप्शन ए है घग्गर, ऑप्शन बी है कृष्णा, ऑप्शन सी है दामोदर, ऑप्शन डी है सोन। आप लोग सभी का एक कमेंट बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा कृष्णा। ऑप्शन नंबर बी वाला इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। दोस्तों, जिस प्रकार से आपके एग्जाम में प्रश्न आएगा हूबहू उसी प्रकार से हम इस सेट को बनाए हुए हैं, ठीक है। जो जो विषय से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जाएगा सारा विषय का यहाँ पर प्रश्न डाला हुआ है, ठीक है। तो आप लोग दोस्तों अगर अच्छा से तैयारी करना है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों वीडियो को एक बार सभी को लाइक भी कर दीजिए, ठीक है। देखिए चार नंबर प्रश्न क्या है, अमजद अली खान किस यंत्र बजाने के लिए जाने जाते हैं? आपको बताना है अमजद अली खान किस यंत्र बजाने के लिए जाने जाते हैं। ऑप्शन ए है सरोद, ऑप्शन बी है सारंगी, ऑप्शन सी है सितार, ऑप्शन डी है तबला। और बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर दोस्तों सरोद, ऑप्शन नंबर पहला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं पाँच नंबर प्रश्न पे। पाँच नंबर प्रश्न दोस्तों, मेरियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित है? मेरियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित है? ऑप्शन ए अटलांटिक महासागर, ऑप्शन बी प्रशांत महासागर, ऑप्शन सी हिंद महासागर, ऑप्शन डी दक्षिणी महासागर। आप लोग सभी के आंसर बताइए इसका क्या होगा। दोस्तों मेरियाना ट्रेंच जो है वो प्रशांत महासागर में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी वाला इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं प्रश्न संख्या छः में। छः नंबर प्रश्न है, बिहार का शोक निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है? बिहार का शोक निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए है अजय को, ऑप्शन बी है बागमती को, ऑप्शन सी है सोन को, ऑप्शन डी है कोसी को। आप लोग कमेंट में बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। दोस्तों बिहार का शोक कोसी को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जो है इस क्वेश्चन का डी वाला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग प्रश्न संख्या सात पे। सात नंबर प्रश्न है, भूपरपट्टी में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व है। आपको बताना है भूपरपट्टी में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा है। ऑप्शन ए है ऑक्सीजन, ऑप्शन यहाँ पर बी होगा, यहाँ सी होगा। ऑप्शन बी है हाइड्रोजन, ऑप्शन सी है नाइट्रोजन, ऑप्शन डी है सिलिकॉन। आप लोग बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑक्सीजन। ऑप्शन नंबर जो है ए वाला सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं प्रश्न संख्या आठ पे। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ सर्वाधिक मजबूत होता है? आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ सर्वाधिक मजबूत होता है। ऑप्शन ए है जर्मन सिल्वर, ऑप्शन बी है पीतल, ऑप्शन सी है स्टील, ऑप्शन डी है ग्रेफिन। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ग्रेफिन। ऑप्शन नंबर डी वाला इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं प्रश्न संख्या नौ पे। नौ नंबर प्रश्न है, हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? दोस्तों हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? ऑप्शन ए है मिट्टी, ऑप्शन बी है ऑक्सीजन, ऑप्शन सी है राख, ऑप्शन डी है पानी। बताइए कमेंट में इसका राइट आंसर क्या होगा। दोस्तों याद रखना है हाइड्रोजन को जलाने से पानी बनेगा। ऑप्शन नंबर जो है डी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट हम लोग चलते हैं प्रश्न संख्या दस पे। दस नंबर प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा विस्फोटक नहीं है? दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा विस्फोटक नहीं है? यहाँ पर दोस्तों चार ऑप्शन दिया हुआ है। चार ऑप्शन दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट कीजिए। टी एन टी या टी एन जी या टी एन पी या नाइट्रोक्लोरोफार्म। आप लोग कमेंट में बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नाइट्रोक्लोरोफार्म, ऑप्शन नंबर डी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं प्रश्न संख्या ग्यारह पे। निम्नलिखित में से कौन रासायनिक उर्वरक नहीं है? निम्नलिखित में से कौन रासायनिक उर्वरक नहीं है? ऑप्शन ए है यूरिया, ऑप्शन बी है पोटेशियम नाइट्रेट, ऑप्शन सी है सोडियम सल्फेट, ऑप्शन डी है सुपर फास्फेट। आप लोग कमेंट बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा sodium sulphate, option number C इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं बारह नंबर प्रश्न पे। बारह नंबर प्रश्न दोस्तों, अकबर के राज दरबार में कितने रत्न थे? आपको बताना है अकबर के राज दरबार में कितने रत्न थे। ऑप्शन ए है सात, ऑप्शन बी है नौ, ऑप्शन सी है एक सौ, ऑप्शन डी है चौबीस। दोस्तों याद रखना है अकबर के दरबार में नौ रत्न थे। ऑप्शन नंबर बी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं तेरह नंबर प्रश्न पे। तेरह नंबर प्रश्न क्या है? गुप्त वंश का अंतिम शासक था। दोस्तों को बताना है गुप्त वंश का अंतिम शासक कौन था। ऑप्शन ए है पुरुगुप्त, ऑप्शन बी है विष्णुगुप्त, ऑप्शन सी है स्कंद गुप्त, ऑप्शन डी है कुमार गुप्त। चलिए आप लोग कमेंट में बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा विष्णुगुप्त, ऑप्शन नंबर बी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं प्रश्न संख्या चौदह पे। चौदह नंबर प्रश्न है, झारखंड के कितने जिले अपने पड़ोसी राज्य पश्चिम बंगाल को स्पर्श करते हैं? आपको बताना है झारखंड के कितने जिले अपने पड़ोसी राज्य पश्चिम बंगाल को स्पर्श करते हैं। ऑप्शन ए है सात, ऑप्शन बी है आठ, ऑप्शन सी है नौ, ऑप्शन डी है दस। आप लोग बताइए कितना जिला स्पर्श करता है। दोस्तों ये प्रश्न झारखंड से रिलेटेड है।
दोस्तों याद रखना है पश्चिम बंगाल टोटल दस जिला स्पर्श करता है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर यहाँ पर पूछेगा बिहार का कितने जिला को स्पर्श करता है तो बिहार का भी दस जिला को स्पर्श करता है। दोनों आप लोग को याद कर लेना है। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या पंद्रह, आज का कौन सा स्थान धार्मिक आंदोलन के साथ जैन सभ्यता व संस्कृति का केंद्र था? आज का कौन सा स्थान धार्मिक आंदोलन के साथ छठवीं ईसा पूर्व में जैन सभ्यता का संस्कृति का केंद्र था? ऑप्शन ए है धनबाद, ऑप्शन बी है पलामू, ऑप्शन सी है सिंहभूम, ऑप्शन डी है हजारीबाग। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा धनबाद। ऑप्शन नंबर जो है पहला वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं प्रश्न संख्या सोलह पे। चंपारण सत्याग्रह का आरंभ कब हुआ? चंपारण सत्याग्रह का आरंभ कब हुआ? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ उनतीस, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ सत्रह, ऑप्शन सी है अठारह सौ सत्तावन, ऑप्शन डी है उन्नीस सौ छियालीस। अब लोग कहने बताइए चंपारण सत्याग्रह का आरंभ कब हुआ? यार दोस्तों उन्नीस सौ सत्रह में हुआ। ऑप्शन नंबर बी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या सत्रह, तमिलनाडु में पाई जाने वाली मुख्य जनजाति है। आपको बताना है तमिलनाडु में पाई जाने वाली मुख्य जनजाति कौन सा है? ऑप्शन ए है इरुल्स, ऑप्शन बी है चांग, ऑप्शन सी है गारो, ऑप्शन डी है खोंड। दोस्तों याद रखना है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इरुल्स। ऑप्शन नंबर पहला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अठारह नंबर प्रश्न। अठारह नंबर प्रश्न दोस्तों, दांडिया लोक नृत्य निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? दांडिया लोक नृत्य निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन ए है हरियाणा, ऑप्शन बी है पंजाब, ऑप्शन सी है गुजरात, ऑप्शन डी है राजस्थान। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा गुजरात। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है उन्नीस नंबर प्रश्न। उन्नीस नंबर प्रश्न है, एसे अगेंस्ट अवार्ड किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? एसे अगेंस्ट अवार्ड किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? ऑप्शन एम दिया हुआ दोस्तों विश्वनाथन आनंद, ऑप्शन बी है सानिया मिर्जा, ऑप्शन सी है अभिनव बिंद्रा और ऑप्शन डी है अंजलि भागवत। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? दोस्तों एसे अगेंस्ट अवार्ड दोस्तों सानिया मिर्जा की आत्मकथा है। ऑप्शन नंबर बी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट चलते हैं प्रश्न संख्या 20 पे। जापान की संसद कहलाती है, जापान की संसद क्या कहलाती है? ऑप्शन ए है कोर्ट, ऑप्शन बी है डाइट, ऑप्शन सी है सेजिम, ऑप्शन डी है डेल। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा डाइट, ऑप्शन नंबर बी वाला इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं प्रश्न संख्या 21 पे। रियाल मुद्रा है, रियाल मुद्रा क्या है? तो रियाल मुद्रा कहाँ का है? ठीक है, रोमानिया, पाकिस्तान, सऊदी अरब, अंगोला। दोस्तों जो रियाल मुद्रा है ये सऊदी अरब का है। ऑप्शन नंबर सी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग 22 नंबर प्रश्न पे। 22 नंबर प्रश्न दोस्तों, वंदे मातरम का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया? वंदे मातरम का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया? ऑप्शन ए है बंकिम चंद्र, ऑप्शन बी है रविन्द्रनाथ टैगोर, ऑप्शन सी है अरविंद घोष और ऑप्शन डी है सत्यजीत रे। आप लोग बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों वंदे मातरम का अंग्रेजी में अनुवाद जो किया है उनका नाम है Aurobindo Ghosh. Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या 23, बर्तनों को चमकीला बनाने के लिए उपयोग में लाया जाने वाला पदार्थ निम्नलिखित में से कौन सा है? दोस्तों ये साइंस का प्रश्न है। आप लोग बताइए बर्तनों को चमकीला बनाने के लिए उपयोग में लाया जाने वाला बर्तन, उपयोग में लाया जाने वाला पदार्थ निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑप्शन ए है एलम, ऑप्शन बी है जिंक क्लोराइड, ऑप्शन सी है जिंक ऑक्साइड, ऑप्शन डी है केलोमे केलोमेल। तो इसका राइट आंसर दोस्तों जिंक ऑक्साइड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आपको पता होगा इस बार झारखंड पुलिस में जीएस से टोटल 25 प्रश्न पूछा जाएगा, जिसमें ऑल इंडिया जीके भी होगा, झारखंड जीके भी होगा और साइंस का प्रश्न इसी में रहेगा। ठीक है, सारा मिक्सअप रहेगा, इसलिए हम सेट को सारा मिक्स करके बनाए हैं। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं दोस्तों जीएस भी प्रश्न आपको देखने को मिल रहा है, झारखंड जीके भी देखने को मिल रहा है और साइंस का भी प्रश्न देखने को मिल रहा है। तो आपको बिल्कुल घबराना नहीं है, जिस प्रकार से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जाएगा पूछा जाएगा हम उसी प्रकार से प्रश्नों को सिलेक्ट करने का कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न है 24 नंबर, मेढक के संबंध में निम्नलिखित में से असत्य कथन कौन सा है? आपको दोस्तों असत्य कथन बताना है मेढक के संबंध में। ठीक है, पहला ऑप्शन है तौसा से सांस लेता है, ये तो बिल्कुल ही सही है।
शीत रक्त प्राणी है, ये भी बिल्कुल सही है। कायांतरण में बड़ी, कायांतरण में आंत बड़ी हो जाती है, नहीं दोस्तों ये गलत है, बड़ी नहीं होती है। ये उभयचर वर्ग के अंतर्गत आता है, ये भी बिल्कुल सही है। तो दोस्तों गलत शब्द को ही चुनने बोला था, असत्य कथन, तो ऑप्शन नंबर जो है सी वाला ही असत्य कथन हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं प्रश्न संख्या 25 पे दोस्तों, और ये आखिरी प्रश्न है दोस्तों। अभी तक अभी तक आप मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए दोस्तों तो लाइक कर दीजिए। हम लोग आखिरी प्रश्न पे पहुंच गए हैं, ठीक है। और दोस्तों पहला बार चैनल में आएंगे चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तभी आप तक मेरा वीडियो सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक है। अगर आपको सिलेक्शन लेना है झारखंड पुलिस में दोस्तों तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। सारा विषय का आपका आपको तैयारी कराया जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट। यहाँ पर थ्योरी भी देंगे और ऑब्जेक्टिव भी देंगे, ठीक है। तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए पच्चीस नंबर प्रश्न क्या है, निम्न में से कौन सा रसायन रसायन मच्छर भगाने वाली दवाओं में सक्रिय रूप से पाई जाती है? बताना है निम्न में से कौन सी रसायन मच्छर भगाने वाली दवाओं में सक्रिय रूप से पाई जाती है। ऑप्शन ए है नेप्थलीन, ऑप्शन नेप्थलीन है, और ऑप्शन बी है एलिथ्रिन, ऑप्शन सी है टू आइसोप्रॉक्सीफिनाइल और डी है तेल। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका राइट आंसर दोस्तों एलिथ्रिन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी वाला इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। दोस्तों ये आखिरी प्रश्न था और हम लोग का ये सेट कंप्लीट हो जाता है। दोस्तों वीडियो को लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा और sudhir creative classes को सभी को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय।